नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका arti education world में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा आठ की विषय हिंदी की कार्यपत्रक नंबर नौ करेंगे, जिसकी तिथि है 22 अक्टूबर 2020। प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे थे बस की यात्रा, है ना? तो चलिए आज फिर हम उसी यात्रा को आगे बढ़ाएँगे। हमने क्या देखा था? बस बड़ी ही खराब अवस्था में थी, जीर्ण सीर्ण अवस्था में थी, बिल्कुल खटारा बस, उसमें कुछ ठीक नहीं था, कोई हिस्सा बस का ठीक से काम नहीं कर रहा था, है ना? तो पहले तो जो लेखक हैं उनको बस में बैठने से ही डर लग रहा था, लेकिन जब वो उस बस में बैठ गए तो उन्होंने देखा उसके शीशे वगैरह भी सारे टूटे हुए हैं, तो खिड़की से हट कर बैठे और खिड़की से हट कर बैठे, फिर उस बस में चल दिए। तो बस क्या हुआ, बस रुक गई। और रुक रुकने का कारण क्या पता चला, पेट्रोल की जो टंकी थी उसमें छेद हो गया था, है ना? ये सारे कारण थे जिस वजह से जो लेखक हैं इसमें बड़ी ही हास्यास्पद बात करी है, बड़ी हँसी हँसी की बात करी है उन्होंने। बस के लिए कहीं डाकिन शब्द यूज़ करा है, कहीं बोला है सविनय अवज्ञा आंदोलन कर रही है, कहीं वो कुछ, कहीं एक वृद्धा की संज्ञा दी है। तो इस तरीके से उन्होंने बस के लिए बोला है। तो प्यारे बच्चों, चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। लेकिन उससे पहले ये तो आप जानते ही हैं, विद्यार्थी के नाम में आप अपना नाम लिखेंगे और जहाँ पे कक्षा अध्यापक का नाम लिखा है अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे, क्योंकि ये हिंदी की वर्कशीट है और ऐसा भी हो सकता है आपके स्कूल में बोला हो कि अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो। तो अगर आपके स्कूल में ये बोला है कि सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो तो अपने हिंदी टीचर का नाम लिखना है। ओके, चलिए तो पढ़ते हैं, करते हैं आगे बस की यात्रा लेखक के साथ। अब क्या हुआ, अभी हमने पिछली वर्कशीट में क्या देखा था, ये देखा था जो कार्यपत्रक आठ आया था कि जब भी कोई पेड़ आता था तो क्या होता था, लेखक को डर लग जाता था, ऐसा लगता था कि बस इससे ही टकराई जाएगी, है ना, ऐसा कुछ हो रहा था। अब देखो आगे क्या हुआ, एक पुलिया के ऊपर पहुंचे ही थे कि टायर फिस करके बैठ गया, है ना। क्या हुआ, टायर, क्योंकि उसके तो कोई भी पार्ट उस बस का ठीक से काम नहीं कर रहा था। अब क्या हुआ, टायर बैठ गया उसका, बहुत ज़ोर से हिलकर थम हो गया, बहुत ज़ोर से पहले हिला और फिर थम गया। थम गया मतलब रुक गया। अगर स्पीड में होती तो उछलकर नाल में गिर जाती, ये नाला होगा, नाले में गिर जाती। अगर वो बस स्पीड में होती तो पता क्या होता, जो नाला बह रहा था वहाँ पानी का, उसमें गिर जाती। मैंने, क्योंकि वो तो बस ही कितनी पंद्रह बीस की स्पीड से चल रही थी, फिर और भी धीरे धीमे हो गई। हमने पढ़ा था ना कि अगर दूसरी बस आती तो उसको ओवरटेक करने देती। तो अब वो कह रहे हैं मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा।
कंपनी का हिस्सेदार किसको बोल रहा है? जो वो ये कह रहे थे अरे ये तो इत्तेफाक की बात है, बस तो बहुत बढ़िया है, तो उसको बोल रहे हैं वो हिस्सेदार। तो वो टायरों की हालत जानते थे, फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस में सफ़र कर रहे थे। मतलब उन्हें पता है कि कितनी ख़राब अवस्था है, कुछ भी हो सकता है इस बस में, लेकिन फिर भी क्या कर रहे हैं, इसी बस से सवारी कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। उत्सर्ग होता है त्याग, तो त्यागी तो है, जान से भी जा सकते हैं। तो कह रहे हैं उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। सोचा इस आदमी के साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा। अब वो फिर मतलब उनके, क्योंकि उनके जो हर बात में व्यंग है, तो अपनी व्यंग्यात्मक भाषा को यूज़ करते हैं और फिर कहते हैं कि कितना साहस है भाई आदमी में, पता है कि बस में कुछ भी हो सकता है, बस के, बस की हालत ठीक नहीं है, बस टूटी है, खटारा है, लेकिन फिर भी और उसमें इतना करेज है कि वो इस बस से यात्रा कर रहा है और बलिदान की भावना इतनी कि अपने प्राणों को त्यागने के लिए भी तैयार है। इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए था। अब वो बोल रहे हैं कि ये जो इतना जिसमें बलिदान की भावना है, अपने जानों की भी परवाह नहीं कर रहा, अपने प्राणों की भी उसको कोई फिक्र नहीं है, तो ऐसा आदमी तो क्रांतिकारी आंदोलन में होता है। क्योंकि क्रांतिकारी तो ऐसे होते हैं कि सर पे कफन बांध के रहते हैं कि कुछ भी हो जाए, अपने किसी भी, अपने जो भी उनका एजेंडा होता है उसके लिए लड़ते हैं। तो वो कह रहे हैं अगर बस नाले में गिर पड़ती तो हम सब मर जाते, तो देवता बाहें पसारे उसका इंतजार करते। वो कह रहे हैं अगर बस नाले में गिर जाती तो क्या होता, वो लोग मर जाते, और दे, देवता जो हैं, जो स्वर्ग में खड़े हैं, वो क्या कर रहे होते, अपनी बाहें फैलाए उनका इंतजार कर रहे होते। कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए। और वो उसको फिर हंसी कर रहे हैं जिसने ये बोला था कि बस तो बहुत अच्छी है ये, लेकिन ये तो इत्तेफाक है। तो उसको फिर बोल रहा है कि शायद देवता ये कह रहे होते, बताओ देखो वो महान आदमी जिसने एक टायर के लिए अपनी जान भी दे दी, मर गया पर टायर नहीं बदला, मर गया वो इंसान, देख लो अपनी जान दे दी पर टायर को नहीं छोड़ा। दूसरा घिसा टायर लगाकर फिर बस चल, फिर चली बस। अब क्या हुआ, एक तो वो फिस करके रुक गया था उसका टायर, अब दूसरा टायर लगा लिया, वो भी घिसा हुआ। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी। अब हम जो लेखक था और उसके जो साथी थे उनके मन में कोई भी उम्मीद नहीं बची थी, भैया टाइम पे पहुंचेंगे भी या नहीं पहुंचेंगे। पन्ना कभी भी पहुंचने की उम्मीद छोड़ देती और ये भी छोड़ दिया था कि पन्ना पहुंच भी पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। पन्ना क्या है, जिस जगह पे जो राइटर है, जो लेखक है, उनको जाना है उस जगह का नाम है। तो अब उन्हें कोई उम्मीद नहीं है भाई कहाँ क्या होगा क्या नहीं होगा। पन्ना क्या, कहीं भी कभी कभी भी पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी। अब तो उसने ये सब भूल ही गया था वो। उसने ये सोचना बंद ही कर दिया कि भाई अब मैं कहीं इस बस से कहीं जा पाऊँगा, कहीं जाऊँगा, कुछ नहीं पता, क्योंकि उसे लग रहा है कि अब तो भैया सीधे मौत के मुंह में लग, जा, जा रहा हूँ मैं। लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है और उससे सीधे लोक को प्रयाण कर जाना है। ऐसा लग रहा था लेखक को कि इस ज़िंदगी को इस बस में ही इस बस में ही चलेगी ये ज़िंदगी, बस इतना चल रही है, और वरना तो क्या होगा, सीधे के सीधे क्या करना है, प्रयाण मतलब होता है प्रस्थान करना है, चले जाना है, मरना है। तो वो ऐसे व्यंग भाषा का यूज़ कर रहा है। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है कि इस पृथ्वी पर तो कोई मंजिल नहीं है, अब तो उसे पता ही नहीं कहाँ जाना है क्या नहीं जाना। हमारी बेताबी तनाव खत्म हो गए, हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गई। अब हमारी जो अंदर जो बेताबी थी, जो जिज्ञासा थी, जो बेचैनी थी, वो सब खत्म हो गई। बेताबी होती है बेचैनी, जो होता है एक्साइटमेंट या कुछ भी, तो वो कह रहे हैं कि वो सब खत्म हो गया, अब कोई तनाव नहीं बचा, कोई टेंशन नहीं है, बिल्कुल फ्री होके बैठे हैं। अब हम इस तरीके से बैठे हैं भैया जैसे अपने घर में बैठे हो, और चिंता जाती रही, हंसी मजाक चालू रहा, लेकिन अब हमने चिंता करना छोड़ दी, जो होगा वो हो जाएगा, और उनका हंसी मजाक जो बस में वो चलता रहा। देखिए बच्चों, ये इसमें जो नए शब्द आए थे उनके मीनिंग्स दिए हुए हैं, उनके अर्थ दिए हुए हैं, शब्दों के अर्थ, शब्दार्थ। उत्सर्ग का मतलब त्याग करना होता है, वैसे ऑलरेडी टोल्ड you, मैंने पहले से आपको बता दिया है। प्रयाण का मतलब होता है प्रस्थान करना, मरना या चले जाना। बेताबी होती है बेचैनी, और इत्मीनान होता है तसल्ली से बैठ जाना, आराम से बैठ जाना। ठीक है, तो चलिए ये हो गए हमारे शब्दों के अर्थ। अब देखते हैं जो असली काम दिया है हमें वर्कशीट में, इसे भी कर लेंगे। लेखक कंपनी के हिस्सेदार की किस उत्सर्ग की भावना को दुर्लभ कह रहे हैं? तो आपको तो पता ही है किसको कह रहे हैं। लेखक कंपनी के हिस्सेदारों की किस उत्सर्ग की भावना को दुर्लभ कह रहे हैं? क्योंकि वे टायरों की हालत जानते थे, फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस में सफर कर रहे थे। इसी को उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है कह रहे हैं, समझे? क्योंकि उनको पता होते हुए भी उस बस में सफर कर रहे हैं, तो इस वजह से कह रहे हैं। चलिए अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है। सेकंड प्रश्न पूछा गया है, लेखक ने कभी भी कहीं भी पहुंचने की उम्मीद क्यों छोड़ दी थी? सोचकर बताइए। लेखक ने कभी भी कहीं भी पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी क्योंकि लेखक को लगता था जिंदगी इसी बस में गुजारनी है और सीधे इस लोक से प्रयाण कर जाना है। उन्हें ये लगता था इसी बस में ज़िंदगी गुजरी थी और यहीं से सीधे चले जाएंगे, कहाँ पे? स्वर्ग लोक में या पाताल लोक में, जहाँ भी, मतलब मर जाना है यहाँ से ही। तो इस इसलिए लेखक को उम्मीद छोड़ दी थी। चलिए प्रश्न नंबर तीन पूछा गया है, पूरे पाठ में आपको सबसे अच्छा अंक कौन सा लगा? तो बच्चों आपको जो भी अच्छा लगा हो वो लिख दो, है ना। तो जैसे मैंने लिखा है, अब हमने वक्त पर पन्ना पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी। मुझे इसलिए अच्छा लगा क्योंकि लेखक ने सोच लिया था ज़िंदगी का असी इसी बस में गुजारनी है, क्योंकि अब क्या हो गया था ये भी लिखो आप एक लाइन, क्योंकि अब लेखक के मन में संतोष था। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा लेकिन कोई बात नहीं, को हमें लिखना है आंसर बढ़िया से बढ़िया। अब लेखक के मन में संतोष के भाव थे। ठीक है, संतोष के भाव थे। ठीक है, तो ये आंसर आपका हो जाएगा perfectly all right. Okay students, चलिए let's go to the next question. और चौथा क्वेश्चन क्या पूछा है, यदि आप लेखक के साथ उस बस में यात्रा कर रहे होते तो आपका अनुभव क्या होता, कल्पना कर अपने अनुभव को लिखिए। अब बताओ भाई, कोई भी उस खटारा बस में सफ़र कर रहा होगा तो क्या होगा, उसको तो चिंता ही होगी। तो लिख दो, मैं बहुत चिंतित होता क्योंकि बस का एक टायर फिस हो गया था और अगर बस स्पीड में होती तो नाले में चली जाती, है ना। लेकिन लेखक का जो मजाकिया अंदाज था उसके कारण यात्रा में चिंता के साथ साथ आनंद भी होता, है ना। ये भी तो, ये तो है बात। चलिए अब आई है एक एक्टिविटी, तो एक्टिविटी करनी है तो थोड़ी सी तो बड़ी होगी प्रश्नों से। चलिए तो कर लेते हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं है, फिर भी मैंने छोटी से छोटी लिखने की कोशिश करी है। गतिविधि, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने किसी डर की चिंता छोड़ दी और आप निश्चित हो गए? इस अनुभव को लिखिए। आप उस घटना को याद करने में अपने घर को, घर की सदस्यों की सहायता ले सकते हैं। अगर ऐसा कभी हुआ हो कि आप बड़े चिंतित हो, फिर आपने छोड़ दिया हो कि चलो छोड़ो जो होगा देखा जाएगा, तो उस अनुभव को याद लिखिए। अगर आपको कभी थोड़ी बात याद आ रही है, थोड़ी याद नहीं आ रही, तो अपने घर वालों से हेल्प लेके लिख सकते हैं। तो देखिए, जैसे मैंने लिखा है इसमें, हाँ एक दिन जब मेरी परीक्षा का परिणाम आने वाला था, यानी कि आपकी जो पढ़ाई पढ़ाई करते हो उसका जो साल का जो रिजल्ट आता है उसकी बात हो रही है, परिणाम आने वाला था, मैं बहुत चिंतित था। अगर आप लड़की हैं तो थी लिखेंगी, ओके। डर के मारे इस परीक्षा में कैसे अंक आएंगे, इस डर के मारे मुझे अजीब सा लग रहा था, है ना। इसको काट लो। परीक्षा में कैसे अंक आएंगे, अंक आएंगे, इस डर के मारे मुझे अजीब सा लग रहा था। लेकिन फिर मैं सारी चिंताओं को छोड़कर क्रिकेट मैच खेलने चला गया। अगर लड़कियां हैं तो आप लिख लो पार्क घूमने चली गई और सोचा कि अगली बार मन लगाकर अच्छी तरह पढ़ लूँगा। उसके बाद दो, उसके दो घंटे बाद जब मैं घर आया, मतलब क्रिकेट है भाई, टाइम तो लगेगा ही खेलने में, जब मैं घर आया तो मोबाइल पर मेरी अध्यापिका ने मेरा रिजल्ट भेज दिया था।
और मेरी मम्मी ने घर आते ही मुझे बताया कि मेरे अंक, मेरे अच्छे अंक आए हैं। तो बच्चों, ये क्योंकि देखो, चिंता करना बेकार है रिजल्ट की, क्यों ज़्यादा क्यों टेंशन नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि हमें उसके लिए पहले पढ़ना ज़रूरी होता है, है ना। अगर हम पढ़ते हैं तो हमारे अच्छे नंबर बिल्कुल अच्छे आते हैं, हमारे नंबर अच्छे आएंगे ही। और अगर हम नहीं पढ़ेंगे तो बताओ अच्छे नंबर कैसे आएंगे। तो बच्चों, इसलिए आपको वर्कशीट को पूरी को अच्छे से सुनना है, समझना है और फिर वर्कशीट को सोल्व करके अपने टीचर को दिखाना है। ओके, चलिए बच्चों, आप क्योंकि आपके ऊपर ही जिम्मेदारी सारी है तो आपको ये चार तो चार काम ज़रूर करने हैं। कौन कौन से करने हैं याद है आपको क्या क्या करना है? आपको वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। अगर नए आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी करना है, राइट। और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। और आपको एक अपना लवली कमेंट कहाँ पे छोड़ना है? कमेंट सेक्शन में छोड़ना है, ठीक है। तो आपको ये चारों काम ज़रूर करने हैं, ठीक है बच्चों। तो आप ये काम करिए। चलिए मैं आती हूँ आपकी अगली वर्कशीट के साथ। Thank you.